क्वेश्चन में क्या, find the area enclose by the curve y is equal to modulus x minus one and this. इसके लिए सॉल्व करते हैं पहले। X minus one, x is greटर than और equal to one, x is less than one, x minus one, और जब लेस देन होगा तो क्या रखेंगे, minus times of x minus one and that is one minus x. ये आ गया। अब ये वाला चाहिए हमें, तो इसी के लिए नेगेटिव करना पड़ेगा, तो minus modulus x minus one, तो उसके लिए क्या आ जाएगा, x is greter than और equal to one, x is less than one, minus लग जाएगा यहाँ पे, तो जब यहाँ माइनस लगेगा तो ये क्या आएगा, वन माइनस एक्स, और जब इसमें माइनस लगेगा तो क्या आएगा, x minus one, plus one भी है इसमें, प्लस वन हम भी करा देते हैं यहाँ पे प्लस वन। जब हम यहाँ पर प्लस वन कराएंगे और यहाँ पे भी प्लस वन कराएंगे तो ये क्या आया, minus modulus x minus one plus one, तो ये one plus one two minus x, x is greter than और इक्वल टू वन के लिए, और ये क्या एक्स कब, x is less than one के लिए, ये हमारा आ गया। अब इसको ड्रॉ करते हैं, पहले तो इसको ड्रॉ करेंगे। देखो y is equal to x minus one, y equals to x minus one, x की वैल्यू, x की वैल्यू वन से बड़ी है ना, इधर ड्रॉ करते हैं, इधर लिखते हैं इसके लिए, रफ में है तो रेड से लिखते हैं। y is equal to x minus one, और वैल्यू क्या है x की वन से बड़ी, हमने लिखा भी वन से बड़ी की तरफ ही है, ठीक है। जब x की वैल्यू जीरो डालोगे, ठीक है, नहीं वन से बड़ी है तो जीरो तो डाल ही नहीं सकते, x को वन डालो तो y कितना आ गया, zero, one comma zero. X की वैल्यू वन से बड़ी तो उधर कोई फ्लो करेगा ये, ये आ गया, ठीक है। और ये y is equal to x minus one इधर भी आ सकता है, लेकिन हमें आइडिया होना चाहिए, तुम वैल्यू डालो इधर ही आएगा, ठीक है, क्योंकि जैसे जैसे तुम x की वैल्यू वन से बड़ी डालते जाओगे इसमें, ठीक है, y क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा हमेशा, ठीक है। दूसरा क्या है हमारा वन माइनस एक्स, ये रहा y is equal to one minus x, x की वैल्यू वन से छोटी, जीरो डाल दो, x को हमने जीरो डाला तो y कितना आ गया, वन, ठीक है।
X zero y one, zero comma one, और ये है y is equal to one minus x, ये लाइन आ गई। नेक्स्ट अब आ जाओ इसके लिए, x की वैल्यू वन से बड़ी और लाइन क्या है, y is equal to two minus x, ठीक है। X की वैल्यू क्या वन से बड़ी, x को क्या डाल दो यहाँ पे टू, जब हमने x to डाला तो y कितना आया ज़ीरो, टू कॉमा ज़ीरो, ठीक है। अब टू पे कितना आ रहा है ज़ीरो, ठीक है। अब क्या करो, x की वैल्यू डाल दो यहाँ पे थ्री, अगर हम x की वैल्यू थ्री डालते हैं यहाँ पे तो y कितना आ रहा है माइनस वन, ठीक है, यानी कि कुछ ऐसे आ रहा है। अब देखो x क्या है वन से बड़ा है, ठीक है, ठीक है। अब इसमें अगर हम x को थ्री डालते हैं तो y कितना आ रहा है माइनस वन आ रहा है, ठीक है, तो उसको रहने दो, ये नीचे आ रहा पॉइंट। इसमें डालो x की वैल्यू वन, जब हमने x को वन डाला तो y कितना आ रहा है वन, तो एक्स वन और वाई वन, ये वाला पॉइंट कहीं आ रहा होगा, एक्स वन और वाई वन, इसी से ड्रॉ कर दो इसको, ये आ गया। और देखो वन से छोटी वैल्यू यहाँ होगी नहीं, क्यों x की वैल्यू हम वन से छोटी नहीं डाल सकते, और इधर आएंगे तो वन से छोटी वैल्यू आ जाएगी। तो बस ये कितना आ गया, इसको डाउनवर्ड तुम बना रहे हो तो बना लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें, ठीक है। ये क्या हो गया हमारा y is equal to two minus x line. अब नेक्स्ट क्या है हमारी y is equal to x line, ठीक है, और y equals to x line, और x की वैल्यू क्या है वन से छोटी, यानी कि ऐसे आएगा ये, ये x की वैल्यू वन से छोटी, ओरिजिन से पास होगा ये, ये ये लाइन क्या है y equals to x. तो ये हमारा एरिया आ गया जो हमें फाइंड करना है, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट चाहिए एक तो हमें, और ये वाला पॉइंट चाहिए, ये दोनों पॉइंट हमें चाहिए, इन दोनों को सॉल्व कर लो। तो one minus x equals to कितना x, तो इसको उधर ले आओ यहाँ पे, तो ये कितना one equals to two x, तो x कितना आ गया वन बाई टू, तो ये पॉइंट आया हमारा one by two comma zero. अब ये वाला पॉइंट चाहिए तो इन दोनों को सॉल्व कर लो, x minus one is equal to two minus x, इसको इधर ले आओ, तो ये कितना टू एक्स और ये कितना थ्री, तो x कितना आ गया थ्री बाई टू। सो ये पॉइंट आ गया three by two comma zero, ठीक है। और ठीक है माइनस, और ये वाला पॉइंट कितना है वन, है ना, तो माइनस हाफ से वन तक ये वाली लाइन, प्लस वन से कहाँ तक थ्री बाई टू तक ये वाली लाइन, और फिर माइनस करा देंगे, वो देखेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में।